रास्टे राजमार्क पर अरपणा अस्पताल के नस्दीक चलती ट्राली का पहिया निकल गया जिसके चलती पीछे से आरही सवारियों से भरी मैक्सी कैब पलट गई और एक कार मैक्सी कैब से टकरा कर दुरघटना घरस्थ हो गई हाथसे में दो महिलाएं गंभी रूप से घायल हो गई हैं जिनको रहागिरों की सहायता से अरपणा अस्पताल में दाखिल करवाया गया है गटना की सुचना मिलते ही पूलिस मोके पर पहुच गई पूलिस ने शतिग्रस दुवानों को अपने कबजे में लेकर जाच परताल शुरू कर दी है मंगलवार की शाम करीब साड़े पांच बजे एक ट्रैक्टर ट्रोली घरोंडा से करनाल की तरफ जा रही थी ट्राली में गरेलू समान लदा हुआ था अरपना अस्पताल के नस्देक अचानक ट्राली का दाया पहिया निकल गया पहिया ट्राली से निकल कर डिवाइडर को पार करता हुआ लग बग 50 मिटर दूर करनाल पानिपत हाईवे पर जा गिरा गनीमत रही कि दूसरी तरफ से उस समय कोई वहां नहीं आ रहा था अन्यता बड़ा हाथसा हो सकता था ट्राली का पहिया निकलती ही ट्रैक्टर चालक ने संतूलन खो दिया जिससे पीछे आ रही सावारी गाड़ी मैक्सि कैब ने अपना संतूलन खो दिया वहससडक पर पलट गई कैब के पीछे चल रही पोलो कार भी कैब से तकरा गई कैब में तीन चार सवार्य थी जिसकी कार में डिवाइडर तरुन गुपता था जो घरुणा से कर्णाल जा रहा था मैकसी कैब में मुझूद कर्णाल निवासी पूजा वर राइपूर रोडान निवासी रेखा गंभी रूप से घायल हो गई है जिसके अतिरिक्त कुछ अन्ये सवार्य को मामुली चोटे आई है गंभी रूप से घायल हुई दोनों महिलाओं को अरपना अस्पताल में भरती करवाया गया जहां डॉक्टरों ने उनका उपचार किया हाइवे पर हाथसा होने से जाम किस्थिती उत्पन हो गई गटना की सूचना के बाद मधुबन पुलिस मोके पर पहुच गई रूशतिक इस्तवानों को उक्रेन की सहायता से हटवाया और रास्ता बहाल किया गया और ये आपकी गाड़ी में कितने सवारिया थी कहां से खाहां जारते आप मैं करोंड़ा से करना रहा हूँ ऐसी ही लेटेस को बरेपाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइब शेयर और सब्सक्राइब करें खन्यवाद।